और चलिए बड़ी खबर जान लीजे जैपूर से मिल रही है एरिटेज नगर निगम में ब्रशाचार का मामला है मेर मुनेश गुर्जर ब्रशाचार में शामिल ये ACB की कारवाई में निकल कर बाते सामनी आई है अब योजन के लिए सरकार से मांगी है इजाज़त इस्थानिय निकाय आयुक्त से इजाज़त मिलते ही योगी कारवाई पट्टे जारी करने के एवज में रिश्वत खोरी का आरूप लगा है पिशले साल अगस्त के महीने में मेर के पती को ACB ने ग्रफतार किया था अब योजन के लिए सरकार से इजाज़त मांगी है इस्थाने निकाय आयुक्त से इजाज़त मिलते ही कारवाई होगी और इसी पर जादा जानकारे लिए सोमू आनद इस वक्त मेरे साथ मौजूद है सोमू हैरिटेज नगर निगम में ब्रस्थाचार का मामला वो सबी जानते हैं लेकिन अपडेट ये हैं जो महतपूर हैं कि एसी बी के और से ये का गया है कि मेर मौनेश गुर्ज़र ब्रस्थाचार में शामिल है अपनी जांच में ये पाया है कि मेर मौनेश गुर्ज़र जो है उस पूरे मामले में सनलिप्त रही है और उनके खिलाफ एसी बी को तमाम सबूत जो है वो मिले हैं अब इन्ही सबूतों के आधार पे एसी बी ने ये कहा है अभियोजन की अनुमती मांगी है सरकार से है वह पेश कर दिया जाएगा देखिए ये पूरा मामला अगस्त में विस्तर साल सामने आया था जब एसी बी की टीम ने छापा मारा था मेर मौनेश गुज़र के घर पे और वहां से पट्टेओं के साथ 41 लाग रूपए भी बरामत हुए थे अलाकि बाद में ये कहा गया था कि ये 40 लाग रूपए अपने नीजी है जो कि एक जमीन बेच करके जमीन बेचने के बाद जो राशी आई थी वह है अलाकि इस पूरे मामले में अब जब एसी बी ने अपनी जाज पूरी की है उसके बाद जो एसी बी के अधिकारी है एस पी एसी बी के राजन नेंदर उन्होंने अपनी रिपोर्ट पूरी तरह से तयार की है और उन्होंने ये पाया है कि इस पूरे मामले में पटों के लिए रिश्वत मांगने का जो आरोप है वह आरोप एक तरह से ACB ने पुष्ट पाया है और अब इसी मामले पर ACB जो है वह आगे कारवाई करेगी निश्य दुरुप्सिकों की पहले बात तीन दलाल भी गरफतार हुए थे और फिर बात में मेर मुनेश गुजर पर भी कारवाई हुई थी उन्हें निलंबित किया गया था हला कि हाई कोर्ट से उन्हें रहात मिली थी उसके बाद फिर से अपने पर पर बहाल हुई थी लिकन तो देखे जब ACB ने अभियोजन की अनुमती मागी है उसके बाद से मेर मुनेश गुजर से संपर्ख नहीं हो पाया है उन्होंने बात करने से भी इनकार किया है लेकिन ये जरूर है कि पहले से वो ये कहती रही है कि इस पूरे मामले में उनकी कोई भूमिका नहीं है वो स निश्चित रूप से मेर मुनेश गुजर की मुस्किलें जो है एक बार फिर से बढ़ती हुई दिखाई देंगी और एक जानकारी आपसे ये भी लेना चाहूंगी सोमो आनन्द किस से पहले भी हमने देखा था कि निलंबन किया गया मुनेश गुजर का लेकिन उसके बाद हाई कोट का उन्होंने रुखो किया और उसके बाद उन्हें एक बड़ी राहत मिलती हुई नजर आ रही है क्या लगता है एक बार फिर से निलंबन की तलवार जो है वो उन पर लटकती हुई नजर आ रही है निश्चित रूप से देखिए अगर अभियोजन की अनुमती मिलती है तो उसके बाद से इस बात के बहुत प्रबल संभाबना इस बात की है कि उन पर फिर से एक बार निलंबन का खत्रा खत्रा आ सकता है और एक बार फिर से वो कोट के शरण लेती भी नजर आएंगी तो वहाँ पर उनके पास इस बात की आजादी तो होगी है कि वो कोट में अपना पक्ष रख सके ठीके शुक्रिया आपको सोमो औरन तमाम अपडेट इस मामले पर देने की